नमस्कार, मैं हूँ विद्यासागर, स्वागत है आप सभी का आज Maharashtra में। तो पुणे शहर में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया है, जहाँ आठ हैवानों ने एक नाबालिग लड़की का अपहरण कर उसके साथ बारी-बारी से गैंगरेप किया। मामले में पुलिस ने सभी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों में रेलवे के दो फोर्थ क्लास कर्मचारी और रिक्शा चालक भी शामिल है। दरअसल पीड़िता 31 अगस्त की रात पुणे रेलवे स्टेशन पर गाँव जाने के लिए पहुँची थी, जिसके बाद आरोपियों ने पीड़िता का अपहरण कर लिया और फिर उसके साथ बारी-बारी से गैंगरेप किया। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री श्रीमती स्मृति जुबिन ईरानी ने आज मुंबई के धारावी में एक एकीकृत बाल विकास सेवा योजना केंद्र का दौरा किया। मंत्री ने योजना के तहत लाभ प्राप्त करने वाले विभिन्न नागरिकों के साथ बातचीत की और उनके घरों पर भी गई। श्रीमती ईरानी केंद्र सरकार के पोषण अभियान के तहत चल रहे पोषण माह 2021 के दौरान विभिन्न लक्षित आउटरीच गतिविधियों के हिस्से के रूप में मुंबई में हैं। मंत्री ने गंभीर और तीव्र कुपोषण से पीड़ित गर्भवती महिलाओं, स्तनपान कराने वाली माताओं और बच्चों को पोषण किट और फलों की टोकरियाँ भी वितरित की। बृहन मुंबई नगर निगम के जी नॉर्थ में आज का कार्यक्रम राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत आयोजित किया गया था। इस अवसर पर महिला एवं बाल विकास मंत्री ने आईसीडीएस परिसर में डिजिटल गुड्डी गुड्डा बोर्ड का भी उद्घाटन किया। तो आपको बता दें कि केंद्रीय महिला बाल विकास मंत्री Smriti Irani आज मुंबई दौरे पर हैं और इस दौरान कई कार्यक्रमों में शिरकत करते हुए नजर आई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, अपने हाथों से उन्होंने फल भी वितरित किए। तो केंद्रीय महिला बाल विकास मंत्री Smriti Irani आज मुंबई दौरे पर हैं और इस दौरान उन्होंने धारावी इलाके का दौरा किया और कुपोषित बच्चों के बारे में जानकारी ली। इस दौरे के दौरान धारावी इलाके में Smriti Irani का कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने विरोध भी किया। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने हाथों में बैनर और काले झंडे दिखाते हुए उनके खिलाफ नारेबाजी की। इस मौके पर हमारे संवाददाता संतोष मोरे ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं से खास बातचीत की।
धारावी के कांग्रेस की ओर से महँगाई के महँगाई के संदर्भ में मोर्चा निकाला गया। केंद्रीय मंत्री Smriti Irani जहाँ पे कार्यक्रम में आए थे, उनको काले झंडे भी दिखाए गए थे। क्या मांगनी थी Smriti Irani को? आपने काले झंडे भी दिखाए तो
जो है हमारी महिला बाल विकास मंत्री है आज प्रेजेंट में। मेरा सिर्फ उनसे यही सवाल है, महँगाई इतनी ज्यादा बढ़ी हुई है, सिलेंडर के भाव बढ़े हुए हैं, बच्चों के लिए आपने क्या किया? आज एक दिन आप स्वस्थ आयोग के लिए आई हुई हैं, इतने साल तक आप कहाँ थी? इतने दिन जब से आपने पद ग्रहण किया आपने धारावी में क्यों नहीं देखा? कोरोना काल में आप क्यों नहीं आई? यहाँ पे लोग भूखे मर गए, आज भी बेरोजगारी बेहद फैली हुई है और आप सिलेंडर का सिर्फ भाव बढ़ा रहे हैं। सिलेंडर का इतना प्राइस नौ सौ रुपया, क्या चार सौ महँगा था? कांग्रेस के टाइम तो आज नौ सौ साढ़े नौ सौ है, क्या वो वो महँगा था या ये महँगा है? हमको इसका जवाब चाहिए, सिर्फ हमारे सवाल है कि वो पद ऑफिस है।
खाली उनको मिनिस्टर बनना था, इसलिए वो रोड पे उतर के सिलेंडर लेके खड़ी हो गई और इसका कुछ मतलब नहीं था। 400 का अभी किधर गए, आठ सौ चालीस रुपए सिलेंडर हो गया है। अभी महँगाई कितना नौ सौ हो गया, महँगाई कितना बढ़ गया है, महँगाई अभी आसमान छू रहा है।
महँगाई के खिलाफ में कांग्रेस की ओर से बड़े पैमाने में आंदोलन किया गया है। वीडियो जर्नलिस्ट गौरव के साथ संतोष मौर्य, News1India.
वहीं मुंबई के सह्याद्री अतिथि गृह में आज आपदा प्रबंधन पर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की एक बैठक हुई, जहाँ मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने अपील करते हुए कहा है कि कोरोना संक्रमण में मामूली वृद्धि हुई है और पिछली लहर के अनुभव को देखते हुए मैं सभी राजनीतिक दलों और संगठनों से आग्रह करता हूँ कि वे भीड़ भाड़ वाले राजनीतिक कार्यक्रमों, रैलियों को तुरंत स्थगित कर दें। मुख्यमंत्री ने आगे कहा कि इसे खोलो खोलो की मांग तो ठीक है, लेकिन इससे खतरा बढ़ गया है। अगर सभी नियम कानूनों का पालन करेंगे तो फिर से सख्त पाबंदियाँ लगाने का समय नहीं होगा। आज नहीं तो कल त्योहार आएँगे, लेकिन घर में हर कोई हमारे लिए महत्वपूर्ण है। सार्वजनिक कार्यक्रम से बचें, राजनीतिक बैठकों, सम्मेलनों को प्रोत्साहित न करें। यही विघटनकारी श्री गणेश की आ, माफ करिएगा, यही विघ्नकारी श्री गणेश की कामना होगी। मुझे आपसे बार-बार यह अपील करनी पड़ रही है क्योंकि कोरोना वापस बढ़ रहा है। आने वाले दिन चुनौतीपूर्ण होंगे और अगर स्थिति साफ हो जाती है, ठीक हो जाती है, तो सभी तरीके से त्योहारों में हिस्सा लेने के लिए इजाजत दे दी जाएगी। तो Maharashtra में गणेशोत्सव के दौरान अपने गाँव जाने वाले गणेश भक्तों के वाहनों को टोल में छूट देने का निर्णय लिया गया है। ऐसी जानकारी Maharashtra के सार्वजनिक निर्माण मंत्री एकनाथ शिंदे ने दी है। इस मौके पर उनसे खास बातचीत की हमारे संवाददाता संतोष मोरे ने।
राज्य के नगर विकास मंत्री एकनाथ जी शिंदे अभी अपने साथ में, अपन उनसे ही बातचीत करेंगे कि किस प्रकार के राज्य में अभी आने वाले कोरोना के संदर्भ में बातचीत होने वाली है, क्या निर्णय हुआ है आज के बैठक में।
हर साल की तरह जो कोंकण में गणेश भक्त गणेश उत्सव के लिए जाते हैं, गणपति उत्सव मनाने के लिए जाते हैं, उनको मुंबई गोवा हाईवे से जाना पड़ता है। वहाँ ट्रैफिक होती है, वहाँ के रास्ते ठीक करने के लिए, वहाँ की यंत्रणा वहाँ पर अलर्ट करने के लिए उनको कोई कठिनाइयाँ ना पड़े गणेश भक्तों को, इसके लिए। और मुंबई पुणे कोल्हापुर रूट से जो जाते हैं उनको टोल में छूट देने का निर्णय राज्य सरकार ने लिया है ताकि वो अपना गणेशोत्सव धूमधाम से कोविड का जो संकट है उसे देखते हुए सुरक्षित दृष्टि से गणेश उत्सव मनाए। इसलिए आज सरकार ने मुंबई, पुणे, कोल्हापुर ये जो रूट है उसके ऊपर गणपति के लिए जाने के लिए और आने के लिए टोल में छूट दी।
डिजास्टर मैनेजमेंट की बैठक हो गई, उसमें कोरोना संदर्भ की बैठक में मुद्दे आए हैं?
बिल्कुल आए हैं। इसमें कोरोना जो अभी काफ़ी बढ़ बढ़ रहा है, नंबर्स बढ़ रहे हैं, ये चिंता की बात है। मुख्यमंत्री खुद है इसमें बार बार लगातार लोगों से अपील कर रहे हैं ताकि ये को, जो कोविड की तीसरी जो लहर आने के बाद उसके ऊपर नियो, नियोजन करना या कंट्रोल करना, इससे पहले तीसरी लहर न आए इसलिए उपाय करना ये हमारी जिम्मेदारी है।
वीडियो जर्नलिस्ट गौरव के साथ Santosh More, News1India, Mumbai.
वहीं मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय ने लुकआउट नोटिस जारी किया है। लुकआउट नोटिस जारी होने के बाद देशमुख अब देश से बाहर नहीं जा सकते हैं। बता दें कि इस मामले में पाँच बार समन भेजने के बावजूद भी अनिल देशमुख प्रवर्तन निदेशालय के सामने हाजिर नहीं हुए हैं। ईडी का कहना है कि अनिल देशमुख से किसी भी तरह से संपर्क नहीं हो पा रहा है। हमें इस बारे में कोई जानकारी नहीं मिल रही है कि वो कहाँ हैं। गौरतलब है कि अनिल देशमुख ने 100 करोड़ वसूली मामले में प्रवर्तन निदेशालय की ओर से जारी समन के खिलाफ 2 सितंबर को बॉम्बे हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसमें उसे रद्द करने का अनुरोध किया गया था। तो मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Maharashtra के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ प्रवर्तन निदेशालय ने लुकआउट नोटिस जारी किया है। Maharashtra विधानसभा के विपक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने नागपुर में कहा कि अनिल देशमुख को ईडी के सारे सवालों का जवाब देना चाहिए।
देखिए, मुझे मीडिया के माध्यम से ही पता चला है कि इस प्रकार का लुकआउट नोटिस निकला है। मेरा मानना यह है कि कानून की प्रक्रिया को उन्होंने पूरा करना चाहिए। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक वे जा चुके हैं। अब ईडी के सामने हाजिर होकर या जो भी जांच एजेंसी है उसके सामने हाजिर होकर उन्होंने जो आगे की कार्रवाई है उसका सामना करना चाहिए।
वहीं Maharashtra एकीकरण समिति की पिछले 35 वर्षों से कर्नाटक के बेलगांव महापालिका में सत्ता थी। समिति की सत्ता को भाजपा ने सुरंग लगाकर स्पष्ट बहुमत प्राप्त किया है। ये हार Maharashtra एकीकरण समिति के लिए इतनी बड़ी है कि अब उन्हें मजबूत विपक्ष नेता की कुर्सी भी नसीब नहीं होगी। पिछले 35 वर्षों से Maharashtra एकीकरण समिति ने बेलगांव महापालिका में अपनी सत्ता कायम रखी थी, लेकिन इस बार हुए चुनाव में समिति बुरी तरह से हार गई है। इस महापालिका में पहली बार पार्टी लेवल पर चुनाव लड़ाया गया था, जिसमें पहली बार ईवीएम मशीन का भी इस्तेमाल हुआ।
वह वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी रश्मि शुक्ला का नाम कथित फोन टैपिंग और पुलिस स्थानांतरण व तबादला से जुड़े दस्तावेजों को लीक करने के मामले में आरोपी के तौर पर दर्ज नहीं है, इसीलिए वह इस एफआईआर को रद्द करने की मांग नहीं कर सकती है। राज्य सरकार ने यह बातें एक मामले में सुनवाई के दौरान बॉम्बे हाईकोर्ट में कही है। राज्य सरकार ने शुक्ला की ओर से दायर याचिका के जवाब में हाईकोर्ट में एक हलफनामा दाखिल किया। इस हलफनामा में राज्य सरकार ने कहा है कि जांच का उद्देश्य केवल यह पता लगाना है कि कैसे राज्य खुफिया विभाग से गोपनीय और संवेदनशील जानकारी गैर कानूनी तरीके से तीसरे पक्ष तक पहुंची और इसका दस्तावेज की सामग्री से कोई लेना देना नहीं है। शुक्ला ने अपनी याचिका में एफआईआर रद्द करने का अनुरोध करते हुए आरोप लगाया है कि पुलिस स्थानांतरण और तबादले में कथित भ्रष्टाचार उजागर करने की वजह से उन्हें Maharashtra सरकार द्वारा बलि का बकरा बनाया जा रहा है और उन पर निशाना साधा जा रहा है। आगे बढ़ते हैं। कोरोना की दूसरी लहर से पार पा चुकी मुंबई में तीसरी लहर धीरे धीरे दस्तक दे रही है। पिछले कुछ दिन से रोज कोरोना मरीजों की संख्या बढ़ रही है। इससे एक्टिव मरीजों की संख्या में भी बढ़ोतरी हो रही है। माइक्रो कंटेनमेंट जोन और सील फ्लोर की संख्या बढ़ रही है। पिछले 20 दिन में मुंबई में 6,514 नए मरीज मिले हैं और माइक्रो कंटेनमेंट जोन की संख्या दोगुनी हो गई है। मुंबई में 15 अगस्त को दो सौ सड़सठ केस मिले थे, अब रोज 400 से अधिक मिल रहे हैं। मुंबई में 15 अगस्त को 22 सील बिल्डिंग थी, जो अब दो गुना बढ़कर 44 हो गई है। इस दौरान सील फ्लोर की संख्या में 200 की वृद्धि हुई है। ये 1215 से बढ़कर 1415 हो गई है। डबलिंग रेट में भी काफी गिरावट आई है। बीएमसी के अतिरिक्त आयुक्त सुरेश काकानी ने बताया कि पिछले कुछ दिनों में कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या पर बीएमसी की नजर है और इसके कई कारण हैं। मुंबई लगभग अनलॉक हो गई है। बाजार और अन्य स्थान काफी खुल गए हैं। लोकल ट्रेनों में यात्रियों की संख्या में इजाफा हुआ है, जिससे कोरोना केसों में थोड़ा उछाल आया है। वहीं Maharashtra सरकार ने रविवार को पुणे सहित राज्य के सात पश्चिमी जिलों की पहचान की है, जहां कोरोना के मामलों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। सरकार का मानना है कि यह सात जिले तीसरी लहर की वजह बन सकते हैं। पिछले दस दिनों में मामलों की संख्या में कोई गिरावट नहीं देखी गई है। इसकी जगह नए संक्रमण के मामलों में मामूली उछाल आया है। सात नए डिस्ट्रिक्ट ऑफ कंसर्न में पुणे, अहमदनगर, सतारा, सोलापुर, सांगली, रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग शामिल हैं। रविवार को मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की अध्यक्षता वाली मीटिंग में इसकी जानकारी अतिरिक्त प्रमुख सचिव प्रदीप व्यास ने दी। मीटिंग के दौरान व्यास की ओर से पेश किए गए प्रेजेंटेशन में यह बात सामने आई है कि भले ही पिछले कई हफ्तों से सभी जिलों में साप्ताहिक सकारात्मकता दर पाँच प्रतिशत से नीचे रही, लेकिन इस सप्ताह पुणे और अहमदनगर जैसे कुछ जिलों में यह आंकड़ा छह दशमलव पाँच आठ प्रतिशत और पाँच दशमलव शून्य आठ प्रतिशत देखा गया। मुंबई एक बार फिर संक्रमण के टॉप फाइव जिलों की सूची में आ गया है।
तो मुंबई में पिछले कुछ दिनों में डेंगू, मलेरिया के मामलों में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। ऐसे में बीएमसी ने इस परेशानी से निपटने के लिए एक नया उपाय निकाला है। बीएमसी ने इसके लिए ड्रोनास्त्र तैयार किया है। इसके जरिए उन जगहों पर भी दवाइयों का छिड़काव आसान हो गया है जहां स्प्रे करने में अब तक बीएमसी को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। मुंबई के धोबी घाट इलाके में आज मुंबई की मेयर किशोरी पेडनेकर ने इस ड्रोनास्त्र की शुरुआत की। इस दौरान मेयर ने कहा कि हम मुंबईकरों को अच्छे स्वास्थ्य में रखने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं Maharashtra के बीड़ जिले के परेल परली से रविवार को गिरफ्तार हुई करुणा शर्मा नाम की महिला को अदालत ने 14 दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। करुणा वही महिला है जिन्होंने कुछ दिनों पहले मंत्री धनंजय मुंडे की दूसरी पत्नी होने का दावा किया था। करुणा के साथ गिरफ्तार हुए अरुण मोरे नाम के शख्स को तीन दिन के पुलिस कस्टडी में भेजा गया है। दोनों पर एक महिला और एक पुरुष पर हमले का आरोप है। पुलिस ने यह भी दावा किया है कि करुणा शर्मा की कार से एक पिस्तल बरामद हुई है। आगे बढ़ते हैं। गीतकार जावेद अख्तर के बयान पर बवाल जारी है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तुलना तालिबान से करने के बाद खड़े हुए विवाद के बीच शिवसेना ने आरएसएस का समर्थन किया है। शिवसेना के मुखपत्र सामना संपादकीय में जावेद अख्तर के तर्कों का जवाब दिया गया है। जावेद अख्तर ने तालिबान से आरएसएस, वीएचपी और बजरंग दल की तुलना करते हुए कहा था कि तालिबान और इन संगठनों का समर्थन करने वालों की मानसिकता एक जैसी है, क्योंकि दोनों का मकसद एक जैसा है। तर्क देते हुए उन्होंने कहा था कि तालिबान का मकसद इस्लामिक राष्ट्र बनाना तो इनका मकसद भारत को हिंदू राष्ट्र बनाना है। जावेद अख्तर ने कहा था कि वहां भी महिलाओं को आज़ादी नहीं और यहां भी रोमियो ब्रिगेड महिलाओं की आज़ादी का समर्थन नहीं। तो गीतकार जावेद अख्तर द्वारा राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तुलना तालिबान से करने के बाद शिवसेना सांसद संजय राउत इस पर प्रतिक्रिया दी है।
देश में और देश की किसी भी संस्था या संगठन का तालिबानियों से तुलना करना मुझे लगता है ठीक नहीं है। ये देश एक मजबूत लोकतंत्र वाला देश है। चाहे कुछ लोगों की बात हमें अच्छी नहीं लगती है, फिर भी इस देश में तालिबान की प्रवृत्ति और विकृति यहाँ नहीं बढ़ेगी। यहाँ की जनता जो है वो लड़ने वाली जनता है।
तो जावेद अख्तर के बयान को लेकर सियासत गर्मा गई है। शिवसेना के मुखपत्र सामना में शिवसेना ने यह स्वीकार किया है कि जावेद अख्तर का गलत बयान है, जिसे लेकर बीजेपी प्रवक्ता राम कदम ने सवाल उठाते हुए कहा कि सामना में लेख छपने के बाद भी अब तक जावेद अख्तर पर कार्रवाई क्यों नहीं हुई है।
संघ और संघ परिवार के प्रति जिस प्रकार का उनका बयान है, उस बात को लेकर के शिवसेना ने भी आपत्ति जताई है। हमने तो जावेद अख्तर जी के विरोध में शिकायत दर्ज करके अब 24 घंटे बीत चुके हैं। किस बात का इंतजार है शिवसेना को? कब होगी जावेद अख्तर की गिरफ्तारी?
वह Indian railway fund tourism corporation ट्रेनें और होटल का सफलतापूर्वक संचालन कर रही है। अब ICRT RCTC luxury cruise liner चलाने वाली है। इस तरह का पहला क्रूज 6 सितंबर को यूएई से रवाना होकर 9 सितंबर को मुंबई पहुंचेगा। आईआरसीटीसी का भारत से पहला लग्जरी क्रूज लाइनर 18 सितंबर को मुंबई से रवाना होगा। यह क्रूज मुंबई से गोवा जाएगा और गहरे पानी में रहने के बाद 21 सितंबर को वापस लौटेगा। वह टीवी एक्टर सिद्धार्थ शुक्ला की मौत के पाँच दिन बाद उनके परिवार ने पहला स्टेटमेंट जारी किया है। उन्होंने फैंस और शुभचिंतकों के प्रति आभार जताने के साथ साथ प्राइवेसी की अपेक्षा की है। साथ ही मुंबई पुलिस का आभार भी जताया है। स्टेटमेंट में लिखा गया है कि सिद्धार्थ की जर्नी का हिस्सा बनने और उन्हें अपना प्यार देने के लिए हम सब आपको दिल से आभार व्यक्त करते हैं। तो एक्टर और बिग बॉस तेरह के विनर सिद्धार्थ शुक्ला अब इस दुनिया में नहीं रहे। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सिद्धार्थ की मौत की वजह क्या निकली यह साफ नहीं है। अब मुंबई पुलिस ने रविवार को सिद्धार्थ की मौत के मामले में एक्सीडेंटल डेथ रिपोर्ट दर्ज की है। आगे बढ़ते हैं। बॉलीवुड के दिवंगत अभिनेता दिलीप कुमार की पत्नी और मशहूर अभिनेत्री सायरा बानो की तबीयत ठीक हो गई है। उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। बता दें कि सायरा बानो की तबीयत काफी दिनों से खराब चल रही है, जिसके बाद उन्हें आईसीयू में भर्ती कराया गया था। कुछ दिनों पहले ही उन्हें लेफ्ट वेंट्रिकुलर फेल के चलते उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। फिलहाल वो ठीक हो गई हैं और उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं। अक्षय कुमार लंदन से शूटिंग छोड़कर वापस आ गए हैं। अक्षय की मां अरुणा भाटिया हीरानंदानी अस्पताल में आईसीयू में हैं। उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। अक्षय अपनी मां के बेहद करीब हैं और उनकी तबीयत खराब होने के कारण वो शूटिंग छोड़कर मुंबई वापस लौटे हैं।
वहीं बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत की फिल्म थलाइवी जल्द ही सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है। कंगना के फैंस के लिए भी ये खुशखबरी है। हिंदी के दर्शकों को घर बैठे थलाइवी देखने को मिलने वाली है। खबर है कि 10 सितंबर को रिलीज हो रही थलाइवी का हिंदी संस्करण 24 सितंबर या उसके बाद रिलीज किया जा सकता है। वहीं सप्ताह के पहले कारोबारी दिन पर मजबूत बढ़त के साथ बाजार बंद हुआ है। हफ्ते के पहले दिन ग्लोबल संकेत मिले जुले नजर आ रहे हैं। निफ्टी मिड कैप भी रिकॉर्ड ऊंचाई पर बंद हुआ है। कारोबार के अंत में सेंसेक्स आज एक सौ छियासठ दशमलव नौ छह अंक यानी शून्य दशमलव दो नौ फीसदी की बढ़त के साथ अट्ठावन हजार दो सौ छियानवे दशमलव नौ एक के स्तर पर बंद हुआ है। वहीं निफ्टी चौवन दशमलव दो शून्य अंक यानी शून्य दशमलव तीन एक फीसदी की बढ़त के साथ सत्रह हजार तीन सौ सतहत्तर दशमलव आठ शून्य के स्तर पर बंद हुआ है। खराब जॉब रिपोर्ट के बाद शुक्रवार को अमेरिकी बाजार कमजोर बंद हुए थे, लेकिन भारतीय बाजार दिन भर हरे निशान में रहे। और इसके साथ ही आज Maharashtra में बस इतना ही, लेकिन आप बने रहें News1India के साथ। नमस्कार।